आज झारखंड विधानसभा और महाराष्ट्र विधानसभा के चुनाव का Result आ रहा है और साथ में यूपी के कुछ अन्य जो है वो उपचुनावों के भी Result आ रहे हैं। तो इसका Result कैसे आपको देखना है आज मैं आपको वही बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर आ जाइए और यहाँ पर आप लिखिए वोटर वोटर हेल्पलाइन आप लिख करके सर्च कीजिए। वोटर हेल्पलाइन आप जैसे ही लिखेंगे आपके सामने ये वाला ऐप आएगा, इसे आप डाउनलोड कर लीजिए या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ वहां से आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। फिर इसको आप ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आप जैसे इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने देखिए यहाँ पर ये जो है वो मोबाइल नंबर वगैरह मांग रहा है। आप चाहें तो ये काम कर सकते हैं। यहाँ सबसे पहले आपको न्यू यूजर के ऊपर क्लिक करना होगा, फिर आप ये काम कर सकते हैं, या नहीं तो नीचे में देखिए स्किप लॉगिन लिखा हुआ है, सबसे नीचे में स्किप लॉगिन के ऊपर आप क्लिक कीजिए और स्किप लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इसी प्रकार से आ जाएगा। यहाँ देखिए सबसे ऊपर में ही दिख रहा है, या नहीं तो यहाँ पर देखिए डाउनलोड के नीचे Election Result दिख रहा है आपको, तो इस वाले के ऊपर आप क्लिक कीजिए। Election Result के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से आ गया। सबसे ऊपर में जो दिख रहा है वो विधानसभा चुनाव का दिख रहा है, उसके नीचे जो आपको दिख रहा है वो उपचुनाव विधानसभा के सीटों का जो उपचुनाव है उसका दिख रहा है, और उसके नीचे एमपी मतलब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का जो उपचुनाव है वो दिख रहा है। उसके नीचे जो है वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का जो उपचुनाव है यानी सांसद का उपचुनाव वो दिख रहा है। सबसे ऊपर में आपको दिखेगा झारखंड और महाराष्ट्र वाला, उसके नीचे में यूपी में जो विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हो रहा है वो, और उसके नीचे जो लोकसभा का जो उपचुनाव हो रहा है वो आपको दिखेगा लोकसभा सीटों का। तो आप जो देखना चाहते हैं, जैसे सबसे पहले हमको ऊपर वाला पर के ऊपर ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देखिए यहाँ पर महाराष्ट्र वाला आपको दिख रहा है। यहाँ पर देखिए काउंटिंग इन प्रोग्रेस लिखा हुआ है। ठीक इसी प्रकार से जो है आप यहाँ पर ढेरों सारे ऑप्शन हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ चाहें तो आप सीटों को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आप यहाँ पर देखिए आप महाराष्ट्र अभी दिख रहा है तो आप जो है इसको महाराष्ट्र को चेंज करके झारखंड कीजिए। झारखंड के किस सीट के बारे में आप जानना चाहते हैं उस सीट को सिलेक्ट कीजिए और सबमिट कीजिए, आपको उस सीट का दिखना शुरू हो जाएगा। तो आप इस प्रकार से जो है वो देख सकते हैं। अभी कोई Result नहीं आया हुआ है इसलिए नहीं दिख रहा है। आप यहाँ ऊपर में जो सिलेक्ट क्राइटेरिया है इसके ऊपर आपको जाना है। आप महाराष्ट्र के जिस सीट के बारे में आपको चाहिए उस सीट का आप Result देखना चाहते हैं तो उसके बारे में आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यही काम आप चाहें तो सीधा सीधी जो है वो सीधे क्रोम में आइए। क्रोम में यहाँ पर लिखिए E C I result, E C आई Result लिख करके आप सर्च कीजिए तो आपके सामने पहला वाला लिंक ओपन हो जाएगा, ये वाला लिंक आपके सामने आ जाएगा। और यहाँ पर आप देखिए झारखंड महाराष्ट्र दोनों का आपको दिख रहा है। डिटेल्स के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, जैसे झारखंड का डिटेल्स के ऊपर जैसे हम क्लिक करेंगे तो डिटेल्स में आपको जो है वो दिख जाएगा। और अगर आप वो यहाँ पर देखिए, अगर पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी का उपचुनाव देखना चाहते हैं या फिर असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी का, उसके ऊपर भी आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल मुझे सबसे ऊपर वाला जो है उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। झारखंड में टोटल इक्यासी सीटें हैं, महाराष्ट्र में टोटल दो सौ अट्ठासी सीटें हैं, काउंटिंग प्रोग्रेस पर है। तो आप इस प्रकार से इसको देख सकते हैं और डिटेल के ऊपर जब क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर भी जो है वो सारी चीज़ों को देख पाएंगे। तो इस प्रकार से जो है आप Result को देख सकते हैं अपने मोबाइल या कंप्यूटर पर। तो आपके लिए ज़्यादा बेटर तरीका ये है, क्योंकि ज़्यादातर लोग मोबाइल पर ही देखते होंगे। आप इस ऐप को ओपन कीजिए और इस ऐप में सबसे ऊपर वाला पर जाइए और यहीं पर आपको जो है वो सारा Result दिख जाएगा। तो इस प्रकार से आप जो है वो Result देख सकते हैं।